Alright guys, welcome to free digital marketing course और ये है हमारा lesson seven off page S E O. पूरा प्रैक्टिकल वर्क करके दिखाने वाला हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। Off-page SEO किस तरीके से होता है, अपने बैकलिंक किस तरीके से जनरेट करते हैं और बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। So without wasting time let's jump into my computer screen. Alright guys, तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Off-page SEO के बारे में और मैं आपको बहुत सिंपल और लेमैन लैंग्वेज में बताने वाला हूँ कि बेसिकली Off-page SEO होता क्या है। ठीक है, Off-page SEO होता है कि जो भी आपकी वेबसाइट के आउटसाइड किया गया है, मतलब आपकी वेबसाइट के अंदर नहीं, आपकी वेबसाइट से बाहर किया हुआ है। Action taken outside of your own website to impact your rankings within search engine results page, S E R P, search engine result page. तो बेसिकली आपकी वेब, आपको जैसे एक मेरी वेबसाइट है, एक किसी और की वेबसाइट है और इस वेबसाइट में कुछ नहीं करा हमने, जो दूसरे वाली वेबसाइट है हमने लिंक दिया अपनी वेबसाइट का, तो वहाँ से जो भी लिंक जूस होगा, जितना भी ट्रैफिक होगा वहाँ से आएगा। और अब ये कैसे पता चलेगा कि हम अच्छी वेबसाइट कैसे लेंगे हम? देखो, तो हमने एक एक्सटेंशन डाउनलोड करा हुआ है जिसका नाम है मोजबार। ठीक है, मोजबार होता है, हमने इसको एक्सटेंशन को लगाया हुआ है। अब यहाँ से अथॉरिटी के बारे में पता लग जाता है कि किसकी वेबसाइट की कितनी अथॉरिटी है। फॉर एग्जांपल मैं digital dhairya की खोल के देखता हूँ, अगर मैं digital dhairya की डोमेन अथॉरिटी खोल के देखूँ तो it's around nineteen. अब दूसरी कंपनी खोल के देखें अपनी क्रिएटर लेगेसी, तो यहाँ पे नाइन आ रही है। और कोई भी अगर हम फेमस कंपनी की खोल के देखते हैं, जैसे फाउंडर हमने खोल के देखा तो इसकी सिक्सटी। अगर हम यूट्यूब की खोल के देखेंगे तो यूट्यूब की कितनी है, ऑलमोस्ट हंड्रेड, है ना। अब इसके अब ये अथॉरिटी बनती कैसे है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अथॉरिटी बनती कैसे है। ये अथॉरिटी आपकी जब बनती है जब आपने SEO के सारे पैरामीटर्स फुलफिल करे हो, आपकी वेबसाइट पुरानी होनी चाहिए, आपने SEO को देख के काम करा हो, आपने वाइट हैट SEO करा होगा, जब जाके आपकी डोमेन अथॉरिटी इंक्रीज होती है। गूगल को आपके ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए और जब गूगल आपके ऊपर ट्रस्ट करता है तो धीरे धीरे आपकी डोमेन अथॉरिटी इंक्रीज होती है, लेकिन इसको बढ़ने में काफ़ी समय लगता है। सोचो कि पाँच साल हमें इंडस्ट्री के अंदर हो गए, हमारी नाइनटीन है, हमारी एक बार ऑलमोस्ट थर्टी टू के आसपास चली गई थी, लेकिन हमने फिर SEO के ऊपर काम करना बंद कर दिया था, तो अब वो घट के ट्वेंटी हो गई है। तो गूगल को आपके ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए, आपके सारे पैरामीटर्स क्लियर होने चाहिए, कोई भी ब्लैक हैट SEO नहीं करना है। अभी डायरेक्टली हमारी जो सारी कंपनी है, जो ट्रैफिक आता है वो सारा पेड ट्रैफिक आता है एडवर्टीजमेंट रन करके, लेकिन SEO से आपका फ्री ट्रैफिक आता है और हाईली कन्वर्टेबल ट्रैफिक होता है वो बेसिकली। तो मैं आपको बोलूँगा कि SEO पे भी ध्यान देना स्टार्ट करो। जिन लोगों के पास पैसा नहीं है वो SEO की मदद लेके ट्रैफिक लेके आते हैं, जिन लोगों के पास पैसा होता है वो एडवर्टीजमेंट चला के ट्रैफिक ले आते हैं, तो उससे जल्दी रिजल्ट मिल जाता है। SEO से थोड़ा लेट रिजल्ट मिलता है लेकिन सॉलिड रिजल्ट मिलता है। तो अब बैकलिंक का बेसिकली Off-page SEO का सिंपल सा अगर बताऊं तो बाहर किसी वेबसाइट से आपकी वेबसाइट को लिंक मिल रहा है और वहां से ट्रैफिक आ रहा है तो आपका वो बैकलिंक काउंट होता है। अब बैकलिंक भी दो तरह के होते हैं, फॉलो लिंक और नो फॉलो लिंक, उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गूगल एल्गोरिदम अपडेट्स के बारे में। देखो गूगल के एल्गोरिदम बहुत ज़्यादा चेंजेस होते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे दो हज़ार ग्यारह से लेके काफ़ी सारे अपडेट आए हैं। पहले पांडा आया, फिर उसके बाद हमिंग बर्ड आया, ईट आया, और बहुत सारे अपडेट ऐसे आते रहते हैं, ठीक है। दो हज़ार बाईस के अंदर एक नया अपडेट आया, प्रोडक्ट एल्गोरिदम अपडेट करके आया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ें देखनी है कि जो भी अपडेट आएगा आपको उसके हिसाब से अपने SEO को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। देखो इतने भी ज़्यादा मेजर अपडेट नहीं आता, अगर मेजर अपडेट आता है तो आपको थोड़े थोड़े ट्वीक करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से आपका SEO भी ठीक हो जाता है। इतना टेंशन लेने वाली बात है नहीं है, ठीक है। तो ये गूगल के पूरे एल्गोरिदम है। अगर आपको हिस्ट्री जाके पढ़नी होगी कैसे स्टार्ट हुआ, क्या क्या सारी चीज़ें आपको गूगल पर आराम से मिल जाएगी। अब बात करते हैं Off-page SEO के एलिमेंट के बारे में, आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। देखो एक होता है फॉलो लिंक। फॉलो लिंक का मतलब बेसिकली होता है कि अगर मैं किसी को बैकलिंक दे रहा हूँ, अगर मैं फॉर एग्जांपल आपकी वेबसाइट है और मैंने एक वर्ड में ले लिया कि प्रिंस की वेबसाइट है, तो मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंस, और प्रिंस की वेबसाइट में वहाँ पे W W dot Prince dot com मैंने वहाँ पे उसको डाल के दे दिया और वो वहाँ पे उसकी वेबसाइट पे क्लिक करके चला गया, तो वो काउंट होगा फॉलो लिंक। लेकिन हम ये भी कर सकते हैं कि हम उसको बैकलिंक ना दें। कैसे? हमने उसका लिंक डाल रखा है लेकिन नो फॉलो हम ऑप्शन ऑन कर देंगे और वो जो सर्च इंजन होता है वो उसको क्रॉल ही नहीं कर पाएगा, उसके रिजल्ट उस पर दिख ही नहीं पाएंगे, मतलब वो काउंट ही नहीं होगा एज अ बैकलिंक। आप ये भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों तरीके के ऑप्शन होते हैं और ये जानना इसलिए ज़रू, ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि लोग आपका पागल भी बना सकते हैं कि आपको उन्होंने बैकलिंक दे दिया है। और इनका एक कोड होता है। अब सिंपली आपको पहले कोड, अगर इसको नहीं देना आपको बैकलिंक पर आपको दिखाना है कि हमने आपको लिंक दे दिया है तो वो भी कर सकते हो, और नहीं देना है फॉलो वाला लिंक तो आप वो भी कर सकते हो। मैं पूरा प्रैक्टिकल वर्क आपको अभी दिखाने वाला हूँ कैसे होता है। तो सबसे पहले दिखाई देता हूँ मैं आपको। तो फॉर एग्जाम्पल ये हमने एक लिंक दिया हुआ है यहाँ पे, ये ये है फॉलो लिंक, ठीक है। फॉलो लिंक बेसिकली क्या होता है, मैंने किसी दूसरी वेबसाइट पे लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैंने नो फॉलो पे ऑन नहीं करा, तो गूगल इसको काउंट करेगा एज अ बैक लिंक, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करके नो फॉलो बना देता हूँ, अगर मैंने इसको यहाँ पे कर दिया नो फॉलो, ठीक है, मैंने इसको ऑप्शन को ऑन कर दिया, search engine should ignore this link, ये एज अ बैकलिंक काउंट नहीं होगा क्योंकि ये नो फॉलो लिंक है। तो आपको थोड़ा सा अवेयर रहना पड़ेगा, फॉलो लिंक ले रहे हो आप या नो फॉलो लिंक ले रहे हो। और हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको उन वेबसाइट से बैकलिंक लेना है जिनकी अथॉरिटी आपसे ज़्यादा है, ना कि जिससे आपकी कम है। और मैंने आपको बता दिया मोज बार यहाँ पे आता है, हमारी वेबसाइट नाइनटीन है डोमेन अथॉरिटी, अगर किसी की इक्कीस होगी, बाईस होगी या पच्चीस होगी, मैं उनसे बैकलिंक लेना पसंद करूँगा, ना कि जिनकी डोमेन अथॉरिटी मेरे से कम है, राइट, तो मैं उनसे लेना पसंद करूंगा। तो इसी तरीके से आपको भी सेम चीज़ें करनी है कि आपको अच्छी वेबसाइट ढूंढनी है जहां से आपको बैकलिंक मिलेगा और गूगल उसको काउंट करे, और वो भी फॉलो लिंक होना चाहिए, जिस तरीके से अभी मैंने आपको दिखाया।
एंकर टेक्स्ट होता है, ये विजिबल क्लिकेबल टेक्स्ट होता है कि नॉर्मल सिंपल जो टेक्स्ट होता है उसके नीचे अंडरलाइन होता है, वहाँ पे क्लिक करके आप दूसरी वेबसाइट पे जा सकते हो। लिंक जूस बेसिकली होता क्या है, मैं आपको लिंक जूस के बारे में बताता हूँ। क्वालिटी backlinks होते हैं जहां से आपके पास अच्छा खासा ट्रैफिक आता है। फॉर एग्जांपल मेरी इंडस्ट्री के अंदर जितने भी लोग हैं, जितने भी इंडिया के टॉप डिजिटल मार्केटर्स हैं, अगर मैं उनको बोलूँ कि आप मेरी वेबसाइट का लिंक अपनी वेबसाइट के ब्लॉग में डाल दो और आप एक्सप्लेन कर दो कि ये digital dhairya ये सारी चीज़ें करता है, तो वहाँ से क्लिक करके वो मेरी वेबसाइट पर आएंगे, उसको लिंक जूस बोला जाता है। अच्छे क्वालिटी के बैकलिंक जहाँ से ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पर आता है, ठीक है। Authority of domain, this is very very important, जो मैंने आपको यहाँ पे देख के बता दिया कि अट्ठानवे डोमेन अथॉरिटी गूगल का है, तो इसलिए अट्ठानवे डोमेन अथॉरिटी दिखा रहा है। तो यहाँ पे रिलेवेंसी देखने के लिए आपको ये एक्सटेंशन डाउनलोड करना पड़ेगा और ये मैं शुरू से देख के रखता हूँ, पता है, इससे मुझे पता लग जाता है कौन इंडस्ट्री के अंदर नया है, कौन पुराना है, कौन किस चीज़ के ऊपर कितने दिन से काम कर रहा है। ये शायद मैं जब से इंडस्ट्री के अंदर आया था जब से ही मेरे एक्सटेंशन में लगा हुआ, मैंने कभी हटाया नहीं है इसको। और काफ़ी सारे एक्सटेंशन हम इस्तेमाल करते हैं, ये सारी चीज़ें, तो ये सारे एक्सटेंशन हम यूज़ करते हैं। एंड ये बेसिकली बहुत मदद कर देता है कि ये स्टार्टअप नया है, ये कंपनी नहीं है, इनकी वेबसाइट में क्या कमी है, SEO अच्छा हो रहा है नहीं हो रहा है, तो यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें पता लग जाती है। मैं आपको बता भी देता हूँ, एक बहुत अच्छा टूल है, इसका नाम है मोज। अगर आपको अपनी वेबसाइट को एनालाइज करना होगा तो आप जाके डायरेक्टली अपनी वेबसाइट को यहाँ से एनालाइज भी कर सकते हैं। मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम एनालाइज डोमेन कर देंगे, हमने अपनी वेबसाइट का लिंक डाल दिया। यहाँ पे क्लियरली बता रहा है domain authority nineteen, linking root domains three hundred twelve, keyword जो हमारे रैंक कर रहे हैं इतना, स्पैम स्कोर हमारा वन दिखा रहा है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें बहुत डिटेल में दिखा देता है। और ये देखो, I am not S E O guy now, क्योंकि हमने टोटली शिफ्ट कर लिया है, बट पहले बहुत SEO के ऊपर काम करा तो इसलिए मुझे सारी चीज़ें पता है। मोज बहुत अच्छा है, ठीक है। अगर आप digital dhairya की पेज अथॉरिटी देखेंगे तो इस पेज की अथॉरिटी थर्टी सिक्स है, ठीक है। मास्टर क्लास की जो हमारा पेज है उसकी अथॉरिटी थर्टी वन है। तो एक होता है डोमेन अथॉरिटी, एक होता है पेज अथॉरिटी, ये दोनों तरह की अथॉरिटी होती है, ठीक है। और ये सारे वो हैं जहाँ से हमें शायद बैकलिंक मिला होगा, टॉप डोमेन लिंकिंग जहाँ से हमारे लिंक्ड हैं, जैसे मीडियम डॉट कॉम, यहाँ पे हमारे हमने आर्टिकल लिखे होंगे तो हमारी वेबसाइट का ये सारी चीज़ें डिटेल में देता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हमारे कितने लिंक लॉस्ट हो गए हैं, कितने डिस्कवर हमने करे हैं, क्या क्या सारी चीज़ें, ये हमारा, ये मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ। पेड के अंदर बहुत सारी चीज़ें इन डेप्थ देख सकते हो। जैसे हमने एक आर्टिकल लिखा था best S E O books for two thousand eighteen, हमने ये आर्टिकल लिखा था, ये गूगल के सिक्स नंबर पर रैंक कर रहा है। क्या कर भी रहा है हम देख लेते हैं, एक्चुअल में कर रहा है, क्योंकि इनकॉग्निटो पे देखेंगे क्या ये टूल सही भी बता रहा है नहीं। और मैंने क्लिक करके यहाँ पे एंटर करा, अभी यहाँ देख लेते हैं, ये पहला लिंक है, first, second, third, fourth, fifth and sixth, बिल्कुल करेक्ट बता रहा है। अगर आप देखोगे ये मेरी वेबसाइट है, ठीक है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ digital dhairya डॉट कॉम, जैसे कि आपको दिख गया। और जब हम ब्लॉग लिखते थे तो यहाँ पे हमने पूरा कंपटीशन रिसर्च वगैरह, और जब उस टाइम पे हम करते थे तो ये नंबर वन रैंक कर रहा था जब मैं SEO के अंदर काम करता था। और यहाँ से हमने एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू बहुत पैसा कमाया, ठीक है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, लोगों ने यहाँ पे क्लिक करा और यहाँ पे क्लिक करके अमेजोन पे आके लोगों ने परचेज करा, तो डायरेक्टली मेरे पास कमीशन जाएगा। और इससे नेक्स्ट वाला लेक्चर हमारा एफिलिएट मार्केटिंग का होने वाला है, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। एफिलिएट मार्केटिंग से आप बहुत बहुत पैसा कमा सकते हो। तो इसी तरीके से जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने बुक रिकमेंड करी, और भी डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स होते थे, हम लोगों को वो रिकमेंड करते थे। अगर उनको वो चीज़ अच्छी लगती थी तो वो क्लिक करके उसको परचेज कर लेते तो उसका हमें कमीशन मिलता था। सो, जैसे कि आप सभी लोगों ने देखा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल है एक डोमेन अथॉरिटी यहाँ पे दिखा रहे हैं, जो मेरे टॉप कॉम्पिटिटर्स हैं। देख लेते हैं कि ये एक्चुअल में हमारे कॉम्पिटिटर हैं भी कि नहीं। जैसे ये वेबसाइट हम खोल लेते हैं, ओके, ये डिजिटल मार्केटिंग की वेबसाइट है कोई, तो ये कंपटीशन में हमें इसको काउंट कर रहा है। और इनकी देखो यहाँ पे ये लोग हैं, पता नहीं कौन है ये, नील पटेल है, इनको जानते हैं हम, राइट। और ये है डिजिटल मार्केटिंग की वेबसाइट, ये जो भी है डिजिटल मार्केटिंग की वेबसाइट है। यहाँ पे नील पटेल को हमने देख लिया एंड यहाँ पे डोमेन अथॉरिटी अच्छी है, तो मैं इससे बैकलिंक ले सकता हूँ, इस वेबसाइट से बैकलिंक ले सकता हूँ, इनको ईमेल करके कि हम कोलैबोरेट कर सकते हैं, जो भी सारी चीज़ें हैं, राइट। तो इसलिए ये बेस्ट टूल है, मुझे बहुत पसंद है ये टूल। और इसमें तो ये फ्री वाला है, आप पेड लेके इसमें और सारी चीज़ें देख सकते हो, अपनी वेबसाइट के बारे में हर छोटी से छोटी डिटेल देख सकते हो, ठीक है। हमने इंटरनल लिंक को मैंने शायद पिछले ही उसमें बता दिया था, इंटरनल लिंक क्या होता है कि बेसिकली अगर मुझे अपनी वेबसाइट के अंदर लिंक देना है, किसी ब्लॉग का लिंक देना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके अपनी वेबसाइट का कोई दूसरा ब्लॉग होगा या रेफरेंस देना होगा तो वो क्लिक करके यहाँ पे लिंक डाल दूंगा। वो लिंक होगा इनबाउंड लिंक। इनबाउंड लिंक होता है जो हमारी वेबसाइट का ही लिंक होता है, इंटरनल लिंक भी बोलते हैं उसको। इसी तरीके से एक्सटर्नल लिंक होता है। एक्सटर्नल लिंक मतलब किसी दूसरी वेबसाइट को हम लिंक दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं why backlinks are important for S E O, क्यों इंपॉर्टेंट होता है। ये आपकी रैंकिंग को इंक्रीज करते हैं। जैसे सर्च इंजन पे जो आपकी रैंकिंग होती है, जैसे हमारा आर्टिकल जो मैंने आपको दिखाया वो सिक्स नंबर पे रैंक कर रहा है। अगर मेरे पास अच्छे खासे बैकलिंक होंगे तो मेरी पूरी वेबसाइट शायद नंबर वन पे रैंक करेगी, राइट। अगर मैं आपको बोलूँ कि digital dhairya के ऊपर हमने काफ़ी काम करा हुआ है, हमने इसका SEO सारी चीज़ें करी हुई है, अगर आप लिखोगे तो ये सबसे ऊपर क्यों दिखाई दे रही है? ये सबसे ऊपर इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि हमने इसका SEO बहुत अच्छा करा हुआ है, इसलिए दिखाई दे रही है, राइट। तो आपको भी वही चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको मल्टीपल डोमेन से आपको बैकलिंक मिलेंगे तो आप जल्दी रैंक कर जाओगे, चाहे आपका ब्लॉग हो गया, चाहे आपकी पोस्ट हो गया, कुछ भी हो गया। जितना आपका डोमेन स्कोर इंक्रीज होगा उतना जल्दी आप गूगल पे रैंक करोगे। इसका मतलब ये होता है गूगल आप पे ट्रस्ट करता है कि आप एक ऑथेंटिक आदमी हो जो सबसे रियल इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ठीक है।
इंक्रीज रैंकिंग हो गया, सेंडिंग रेफरल ट्रैफिक हो गया, बैकलिंक में रेफरल ट्रैफिक मिलता है आपका, आपका ब्रांड बिल्ड होता है। जब लोग दूसरे ब्रांड से आपके ब्रांड को देखने आते हैं तो आपका ब्रांड बिल्ड होता है। और बिल्डिंग रिलेशनशिप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपका रिलेशनशिप बिल्ड होता है दूसरे लोगों के साथ। आप थोड़ा सा जान लेते हैं कि आपको क्या नहीं करना है। ब्लैक हैट SEO सोच के भी मत करना, नहीं तो पूरी वेबसाइट आपकी ख़राब हो सकती है, कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, वेबसाइट पेनलाइज्ड हो सकती है गूगल से। तो वो सारी चीज़ आपको नहीं करनी चाहिए। हमें फोकस करना है वाइट हैट SEO पर। आज तक मैंने ब्लैक हैट करा नहीं है और ब्लैक हैट के जो रिजल्ट होते हैं बहुत क्विक होते हैं, बहुत फास्ट होते हैं, लेकिन एंड टाइम में लॉन्ग रन में आपको बहुत नुकसान दे सकता है। ब्लैक हैट SEO होता क्या है? Wrong techniques, breaking search engine rules. White hat S E O follow search engine rules and techniques, right. अब इसमें क्या क्या है? वाइट हैट SEO के अंदर आ जाता है keyword research, relevant content and links, well labelled image, linking to getting links, मतलब ये सारी चीज़ें आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। Complete sentence with the good spelling and grammar. Black hat S E O के अंदर हम कीवर्ड स्टफिंग कर रहे हैं, जैसे हमने ब्लॉग लिख रहे हैं तो ब्लॉग के अंदर हमने एक ही कीवर्ड को बार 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 SEO को समझ कर कि बार बार दिखेगा तो हमारी रैंकिंग नंबर वन आ जाएगी, ऐसा नहीं होता है। कीवर्ड स्टफिंग अगर एक बारी गूगल ने देख लिया आपका तो आप कभी रैंक नहीं कर पाओगे। डुप्लीकेट कंटेंट, लोग किसी को कॉपी पेस्ट करके डाल देते हैं। क्लॉकिंग और redirecting the user to the another site page. Basically आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं क्लिक करते हैं वो एकदम से रीडायरेक्ट होकर दूसरी वेबसाइट पर लेके जाता है, तो जो सही नहीं है। Link from site with non relevant content, जो रिलेवेंट नहीं है कंटेंट ज़बरदस्ती उस पर ट्रैफिक भेज रहे हैं। ब्लॉग कमेंट एंड स्पैम, लोग कमेंट में भी जाके स्पैम करते हैं, तो वो नहीं करना है। सिंपल सा था, ये Off-Page SEO है। अब Off-Page SEO में लोगों से आपको नेटवर्क बिल्ड कराने हैं, अपने लोगों के पास जाओगे जो ब्लॉग लिखते हैं उनसे बात करना, उनको ईमेल करो, उनके से कोलैबोरेट करने की बात करो कि आप हमें दे दो हम आपको दे देंगे। इसमें भी लोचा है, ठीक है। आप ऐसा नहीं कर सकते किसी ने आपको एक बार ही लिंक दे दिया, सपोज करो आपको आपने किसी को लिंक दे दिया और आपने उसको बोला, तो यहाँ पे गूगल को पता लग जाएगा ये सब फ्रॉड चल रहा है कि ये इसको दे रहा है, ये इसको दे रहा है, ये इसको दे रहा है। ऐसे नहीं करना है, आपको एक जेन्युइन तरीके से लोगों की मदद करनी है। अगर आपको लगता है कि कोलैबोरेट कर सकते हैं तो ही करना, अदरवाइज ऐसे कोलैबोरेट मत करना, ठीक है। जहाँ पे आप एक दूसरे का फिट बैठ सकते हो तो ही करना, जब भी वो लॉन्ग टर्म के लिए फ्रूटफुल होगा। अभी मैं आपको बता दूं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एफिलिएट मार्केटिंग की, ऑनलाइन एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू कैसे पैसा कमाना है, कितने प्लेटफॉर्म होता है, क्या क्या सारी चीज़ें, और बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो हमारा फुल प्रैक्टिकल वर्क होने वाला है जो कि एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे जो आपको रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है साइड में, वहाँ पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो फ्यूचर में इतनी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको कहीं दूसरे चैनल पर नहीं मिलने वाली है। And second most important thing is कि अगर आपने Telegram group ज्वाइन नहीं करा है तो अभी कभी जाके ज्वाइन करो।
ऑलमोस्ट पाँच सौ से ज़्यादा स्टूडेंट ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लिया और बहुत सारे लोग वहाँ पे सीख रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। लाइक माइंडेड लोग हैं आपकी तरह, मेरी तरह, जो सीखना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं। तो इस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करो क्योंकि सारे अपडेट हम यहीं पे डाल रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इस ग्रुप का लिंक डाल दूंगा, प्लस कमेंट में पिन कर दूंगा जो हमारे ग्रुप का लिंक है, ठीक है। I hope guys आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला है, अभी के अभी वीडियो को लाइक करो, अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करो जो फ्री में डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स करना चाहते हैं, SEO सीखना चाहते हैं, उनके साथ शेयर करो और टेलीग्राम की कम्युनिटी ज्वाइन जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो हमारा एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड होने वाला है, जिसमें बहुत मजा आने वाला है। कैसे हमने दो हज़ार व्यूज लेके भी हमने अच्छे खासे सात आठ हजार रुपए जनरेट करे, कैसे करें, सारी चीजें पूरा प्रैक्टिकल और रिसेंटली करें, सारा एफिलिएट मार्केटिंग किस तरीके से होता है, कहां कहां से कमीशन ले सकते हो, बहुत डिटेल में हम बात करने वाले हैं एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में। It's going to be purely on money making. जो नेक्स्ट लेसन होने वाला है पूरा पैसे कमाने के बारे में होने वाला है, एफिलिएट मार्केटिंग से कौन से प्लेटफॉर्म ज्वाइन कर सकते हो, सारी चीजें। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नीचे जो रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है क्लिक करो, स्मैश करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो एफिलिएट मार्केटिंग का चैप्टर मिस कर दोगे, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So guys, thank you very much for watching this video, and as always and as always keep your josh high.